नमस्कार, बबीतास किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं Makke ke Roti और सरसों का साग। ठंड के मौसम में अगर गर्मा गर्म मक्के की रोटी और सरसों का साग खाने मिल जाए तो क्या बात है, बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट होती है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं मक्के की रोटी और सरसों का साग। पहले हम साग बना लेते हैं, उसके बाद मक्के की रोटी बनाएँगे। तो ये साग के लिए मैंने यहाँ पालक अच्छे से दो तीन पानी धो के साफ़ कर लिया, कट कर लिया है और यहाँ सरसों की साग ली है। दोनों को मिक्स करके मैं बनाऊँगी। पालक और सरसों की भाजी मिक्स करके साग बनाने वाले हैं हम आज। तो कट करके ले लिया है। तो चलिए इसे कुकर में डाल लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने कुकर ले लिया है। तो दोनों भाजियाँ इकट्ठी करके इसमें डाल देते हैं और टमाटर दो मीडियम आकार के मैंने कट करके ले लिए हैं। इसके बाद लहसुन की कलियाँ, आठ से दस लहसुन की कलियाँ डाली हूँ मैंने। थोड़े से अदरक और दो से तीन हरी मिर्च डाल दी है। और अब हम हाफ टेबल स्पून नमक डाल देंगे और थोड़ा सा पानी डालेंगे, आधा गिलास करीब, और ढक्कन लगाकर तीन सीटी अच्छे से आने देंगे। तो ये देखिए तीन सीटी आ चुकी है, कुकर बंद कर दिया था मैंने। अब चलिए खोल के देख लेते हैं। तो ये देखिए अच्छे से पक गई है और ठंडा भी हो गया है। तो चलिए इसे मिक्सर जार में डाल के पीस लेते हैं। चिकना पीसना है इसे। तो ये देखिए इस तरह से पानी अलग कर लेंगे और सिर्फ हम यहाँ पर भाजियाँ लेंगे। तो पीस लेते हैं इसे। चलिए एक बाउल में निकाल लेते हैं। पीस लिया है मैंने ये। ये देखिए बिल्कुल इसी तरह का पीसना है। और बाकी की बची हुई भाजियों को भी हम इसी तरह से पीस लेते हैं। ये देखिए मैंने ले लिया है और इसे भी है मैंने पीस लिया है। तो चलिए इसे भी निकाल लेते हैं। भाजियाँ आप अपनी पसंद के अनुसार कोई भी ले सकते हैं। चलिए ऑयल गरम कर लेते हैं। इधर कढ़ाई मैंने चढ़ा दी थी, गरम हो गई है, इसमें ऑयल डाला है। आप इसमें बटर भी ले सकते हैं, घी भी ले सकते हैं, अपनी पसंद के अनुसार कुछ भी ले सकते हैं। तो हींग डाल दी है एक चुटकी, जीरा डाल दिया है हाफ टेबल स्पून और अच्छे से चटकने देंगे इसे। तो चलिए एक मीडियम आकार का प्याज कट करके मैंने ले लिया है, बारीक कट किया हुआ, और इसे लगातार चलाते हुए गोल्डन ब्राउन होने तक इसे हम अच्छे से भून लेंगे प्याज को। अच्छी सी खुशबू आने लगी है, प्याज भून गई है तो सूखे मसाले डाल देते हैं। वन टेबल स्पून यहाँ धनिया पाउडर ली है, एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और वन टेबल स्पून मैंने यहाँ पर मिर्ची पाउडर लिया है। और ये ज़्यादा तीखा नहीं है मिर्ची पाउडर, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लें, यदि कम तीखा खाते हैं तो कम लें। मसाला भुन गया है हमारा अच्छे से। तो चलिए ये भाजी डाल देते हैं इसमें तो ये हमने डाल दिया है भाजी और लगातार चलाते हुए इसे भी अच्छे से भून लेंगे और देखिए कितना बढ़िया कलर आ गया है। तो इसमें ऑयल या घी जो भी है थोड़ा ज़्यादा ही पड़ता है, तभी इसका टेस्ट अच्छा आता है। तो ये देखिए अच्छे से मसाले मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हमें जितना गाढ़ा या पतला चाहिए उस हिसाब से हम इसमें पानी ले लेंगे। तो चलिए ये बाउल को भी धो के इसी में डाल देते हैं। अब यहाँ पर हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे क्योंकि मेरा साग थोड़ा गाढ़ा लग रहा है, तो मैं इसमें अभी पानी डालने वाली हूँ। तो आधा गिलास करीब मैंने इसमें पानी डाल दिया है और ये देखिए और थोड़ा सा डालूँगी अभी मैं। तो इस तरह से थोड़ा पतला करूँगी मैं इसे। एक उबाल आने देते हैं। अभी मैंने यहाँ टू टेबल स्पून मक्के का आटा लिया था, इसे घोल बनाकर इसमें डाला है। इसका फ्लेवर इसमें बहुत बढ़िया आता है और अच्छे से इसे भी हम पका लेंगे। तो चलिए लगातार चलाते हुए मैंने दो से तीन मिनट इसे अच्छे से पका लिया है। तो एक टेबल स्पून यहाँ मक्खन डाल देंगे। ये मक्खन हमारा घर का बनाया हुआ है, मलाई से मैंने ये मक्खन तैयार किया है, तो इसे डाल देते हैं। सरसों के साग में मक्खन का फ्लेवर बहुत बढ़िया आता है, बहुत सारा मक्खन इसमें डलता है। हम ऊपर से और भी मक्खन अभी डालेंगे, अभी मैंने एक टेबल स्पून डाला है। तो चलिए इसे अच्छे तरह से मिक्स कर लेते हैं। बिल्कुल क्रीमी टेक्सचर लग रहा है, देखिए देखने में भी कितना बढ़िया लग रहा है। थोड़ा सा नमक डाल देंगे, पहले भी नमक हमने साग में डाला था उबालते समय, तो अभी थोड़ा सा डालेंगे। और हाफ टेबल स्पून यहाँ मैं गरम मसाला डाल रही हूँ। चलिए अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। पककर हमारा रेडी हो चुका है साग। तो चलिए हरा धनिया डाल लेते हैं, छोटा कट करके बारीक कट करके रखा था तो मैंने इसे डाल लिया है। इसे भी अच्छे से हम मिक्स कर देते हैं और बस हमारा साग अब रेडी हो गया है। थोड़ा सा मक्खन मैं ऊपर से और डाल रही हूँ। तो चलिए तड़का तैयार कर लेते हैं। यहाँ मैंने एक छोटा सा पैन रख दिया है और मक्खन डाला है इसमें हाफ टेबल स्पून। तो लंबी लंबी कट की हुई थोड़ी सी प्याज मैंने ले ली है, इसे डाल दिया है यहाँ पर। तो इसे चला देते हैं थोड़ा सा। और यहाँ पर मैंने दो हरी मिर्च कट करके ली है, इसे भी डाल देते हैं। हल्का सा भून लेंगे। दो लाल मिर्च ले लिया है और सबको हमने अच्छे से भून लिया। हमारा तड़का तैयार हो गया है। तो चलिए गैस ऑफ कर देते हैं और चलिए आटा लगा लेते हैं रोटी के लिए। तो यहाँ मैंने थोड़ा सा नमक डाला है, थोड़ा सा अजवाइन, अजवाइन का फ्लेवर रोटियों में बहुत बढ़िया आता है। और थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए हम अच्छा सख्त आटा लगाकर तैयार करेंगे। अभी हम अच्छी तरह से नहीं गूँथेंगे, थोड़ा कड़क ही रखेंगे, एकदम से गीला नहीं करेंगे, बिल्कुल इस तरह का हार्ड आटा लगाना है। तो चलिए तवा गरम हो रहा है और यहाँ पर थोड़ा सा आटा लेना है और एक बाउल में साइड में पानी ले लेना है इस तरह से, और हाथ में पानी हल्का सा लगाते हुए इस तरह से मसल मसल कर आटे को चिकना करेंगे। बिल्कुल इसी तरह का चिकना करना है, ये देखिए इस तरह से। फिर पानी लेंगे और फिर मसलेंगे इस तरह से, मसल के इसे चिकना करना है। ये देखिए बिल्कुल ऐसा सॉफ्ट आटा लगाकर हमें तैयार करना है।
तो ये हमारा आटा तैयार हो गया है। तो चलिए इसे पेड़े बना लेते हैं, बिल्कुल इस तरह से गोल घुमाते हुए और इस तरह से बना लेंगे। तो ये देखिए हमारा पेड़ा तैयार हो चुका है बिल्कुल इस तरह से। तो हाथ में हम थोड़ा सा पानी लगा लेंगे और इस तरह से गोल घुमाते हुए किनारे से फटे नहीं, इसे चिकना करेंगे और बढ़ाते हैं उंगली के सहारे इस तरह से बढ़ाएँगे आगे की तरफ। और ये देखिए बिल्कुल इस तरह से चलाना है हमें हाथ। तो ये देखिए कितनी बढ़िया हमारी गोल आधी रोटी बन चुकी है। और अब हम किनारे से दबाते हुए इस तरह से हथेली से रोटियाँ बढ़ाएँगे धीरे धीरे, क्योंकि Makke ke Roti बहुत जल्दी टूट जाती है, इसलिए आराम से बनाना है, जल्दबाजी नहीं करना है, बिल्कुल इस तरह से। और हम अच्छे से मसल के बनाएँगे तो रोटी बिल्कुल नहीं फटेगी, जैसा आप देख रहे हैं अभी। तो हल्के हाथ से दबाते हुए हमें रोटियाँ बना लेनी है, बिल्कुल इस तरह से चलाते हुए किनारे से ही दबाना है, बीच में नहीं, तो फट जाएगी रोटियाँ। तवा गरम हो गया है तो चलिए इस पे डाल देते हैं। तो इस तरह से ये देखिए, और आंच आपको लो टू मीडियम ही रखनी है, क्योंकि ये थोड़ी मोटी रोटी होती है तो इसे धीमी आंच पर ही सेकना होता है। तो पलट पलट कर इसे हम अच्छी तरह से सेक लेंगे, बिल्कुल इस तरह से दबाते हुए, कहीं कच्ची ना रहे, ध्यान रहे इस बात का। तो ये देखिए हमारी नीचे से भी रोटी अच्छी तरह से सिक चुकी है। तो अब हम तवा उठाकर इस तरह से बिल्कुल लो फ्लेम पर रोटी को अच्छी तरह से घुमा घुमा के सेकेंगे, बिल्कुल इस तरह से। ये देखिए, तो ये रोटी को अच्छी तरह से मैंने सेक लिया है, इस तरह से सेकना है ये। और दोनों साइड से पलट पलट कर हमने इसे अच्छी तरह से सेक लिया है, कहीं से कच्ची ना रहे। ये देखिए कितना बढ़िया कलर लग रहा है और अच्छी से हमारी रोटी सीख चुकी है। तो चलिए दूसरी रोटी हम बेल कर बनाते हैं। तो कई लोगों को हाथ से बनाना नहीं बनता है, तो आप इस तरह से भी आटा ले लें और डिप करते हुए अच्छे से आटा लगा लेना है और इस तरह से हाथ से बढ़ाना है थोड़ा सा, कहीं से फटे तो उसे इस तरह से बंद कर लेना है। और चलिए इसे बेल लेते हैं, बहुत आसानी से बेल जाती है। ये देखिए हल्के हाथों से घुमाते हुए इस तरह से बेल लेना है, जितनी आपको पतली चाहिए। Makke ke Roti थोड़ी मोटी ही बनती है इस तरह की। तो चलिए तो इसे भी तवे पर डाल लिया है मैंने और पलट के इसे दूसरे साइड से भी सेक लेते हैं। तो चलिए दोनों साइड से अच्छी सीख गई है ये। तो इसे हम आप निकाल लेंगे, इस तरह से घुमाते हुए सेक लेते हैं दूसरे साइड से। और इसे मैं इस तरह से छन्नी पे रख के सेकूँगी। पहले मैंने सीधे डायरेक्ट सेका था, अब मैं इसे छन्नी पे रख के सेक रही हूँ। ये देखिए इस तरह से पलट पलट कर दोनों साइड से लो फ्लेम पर हमें इसे अच्छी तरह से सेक लेना है, बिल्कुल इस तरह से। ये देखिए ये देखिए कितनी बढ़िया, लेकिन रोटी हाथ से जो बनती है उसका कलर भी बहुत अच्छा आता है और स्वाद भी बहुत बढ़िया होता है। तो Makke ke Roti तो हाथ से ही बनाई हुई बहुत स्वादिष्ट लगती है। तो चलिए इसमें मक्खन लगा लेते हैं। Makke ke Roti में मक्खन बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है और जहाँ सरसों का साग बना हो वहाँ Makke ke Roti है, उस फिर ऊपर से मक्खन तो होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो मैंने दोनों रोटियों में मक्खन लगा लिया है और चलिए ये तड़का डाल देते हैं साग के ऊपर जो हमने तैयार किया था। तो ये देखिए इस तरह से मैंने प्लेटिंग कर ली है और देखिए कितनी बढ़िया लग रही है हमारी सरसों की साग और Makke ke Roti. स्वादिष्ट पंजाबी खाना बहुत ही टेस्टी, बहुत डिलीशियस होता है और बहुत जल्दी बन जाती है। थोड़ा ध्यान रखिए आप, Makke ke Roti जब बना रहे होते हैं तो इसे एक साथ आटा गीला नहीं करना है, थोड़ा-थोड़ा करके पहले हार्ड आटा लगाना है और बाद में जितना पानी लगे उस हिसाब से थोड़ा-थोड़ा पानी लगाते हुए आप आटे को सॉफ्ट करें तो बहुत अच्छी रोटी आप बनाकर तैयार करेंगे। रोटी आपकी बिल्कुल नहीं फटेगी। रोटी बनाते समय इस बात का ध्यान रखें कि जब आप रोटी को बड़ा कर रहे हैं तो किनारे से बढ़ाएं, बीच से नहीं, वरना बीच से बढ़ाएंगे तो आपकी बीच से रोटी फट सकती है। तो इस तरह से आप यदि रोटी बनाएंगे तो बहुत ही अच्छी मक्के की रोटी बनाकर तैयार करेंगे। तो चलिए वीडियो ख़त्म करते हैं और यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.